टू में हमने बर्नौली इक्वेशन के बारे में पढ़ा था। चैप्टर थ्री में हमको उसके एप्लीकेशन के बारे में पढ़ना है। इसके कुछ एप्लीकेशन है, जैसे कि वेंचुरीमीटर है, ऑरिफिक मीटर है, रोटामीटर है, एल्बोमीटर है और पिटॉट ट्यूब है। ये सभी का यूज़ हम फ्लो मेज़रमेंट करने के लिए और discharge मेज़रमेंट करने के लिए करते हैं। तो सबसे पहले हम उसमें देखते हैं Venturimeter क्या होता है। A venturimeter is a device used for measuring the rate of flow और discharge in a pipeline. Pipe में कितना रेट ऑफ फ्लो हो रहा है, कितना discharge हो रहा है, उसको मेज़र करने के लिए Venturimeter का यूज़ करते हैं। Venturimeter थ्री टाइप्स के होते हैं, हॉरिजॉन्टल Venturimeter, वर्टिकल और इंक्लाइंड। अभी हमको हॉरिजॉन्टल Venturimeter के बारे में पढ़ना है। It consist of three parts. Venturimeter के कुछ पार्ट्स होते हैं। यहाँ पे दिख रहा है हम, ये Venturimeter का डायग्राम है। ये है सेक्शन वन है, सेक्शन टू, सेक्शन थ्री। इसमें तीन पार्ट होते हैं। पहला है एक शॉर्ट कन्वर्जिंग पार्ट, इसको क्या बोलेंगे हम लोग, शॉर्ट कन्वर्जिंग पार्ट। उसके बाद आता है थ्रोट, ये जो कांस्टेंट दिख रहा है ये क्या है, थ्रोट है। उसके बाद क्या है, डाइवर्जिंग पार्ट। ये जो हमको दिख रहा है ये क्या है, डाइवर्जिंग पार्ट है। कन्वर्जिंग पार्ट हुआ, थ्रोट हुआ, डाइवर्जिंग पार्ट हुआ। ये सेक्शन वन हुआ, सेक्शन वन हुआ पाइप का, ये सेक्शन टू हुआ। Expression for rate of flow. Rate of flow निकालने के लिए हमको बर्नौली इक्वेशन का यूज़ करना है और कंटिन्यूटी इक्वेशन का यूज़ करना है। हमको यहाँ पे Venturimeter दिख रहा है जिसमें यूट्यूब मैनोमीटर लगा हुआ है कि सेक्शन वन, ये सेक्शन वन हो गया और ये सेक्शन टू के बीच, मतलब पाइप का इनलेट हो गया। पाइप का एरिया क्या हो जाएगा यहाँ पे ए वन और वेलोसिटी क्या हो जाएगा we one. ये थ्रोट के पास का एरिया कितना है, ए टू है और वेलोसिटी क्या हो जाएगा we to है। यहाँ पे हमको बर्नौली इक्वेशन यूज़ करना है सेक्शन वन और सेक्शन टू में। बहुत सिंपल डेरिवेशन है। Applying Bernoulli's equation at section one and two. Bernoulli equation क्या होता है, P one upon rho g V one square upon two g plus Z one equal to P two upon rho g plus V two square upon two g plus Z two. अभी हमारा Venturimeter कैसा है, हॉरिजॉन्टल Venturimeter है। तो इसमें जो डेटम है जेड वन ये क्या रहेगा, Z one equal to Z two रहेगा। तो हमारे पास क्या बचता है, P one upon rho g plus V one square upon two g equal to P two upon rho g plus V two square upon two g. इसको मैं इसके फॉर्म में लिख सकता हूँ P one minus P two upon rho g equal to V two square minus V one square upon two g. इसी को हम क्या बोलते हैं, वेंचुरी हेड बोलते हैं, वेंचुरी हेड। ये हमारा बर्नौली इक्वेशन हो गया। अब हमको पता है कंटिन्यूटी इक्वेशन क्या होता है। From continuity equation Q equal to A one V one equal to A two V two. Q क्या है? discharge है, इसी को क्या बोलते हैं? फ्लो और discharge. यही हमको क्या करना है, Venturimeter क्या करता है, इसी को मेज़र करता है। तो we one यहाँ पे से क्या हो जाएगा, Q अपॉन ए वन, और we to क्या हो जाएगा, Q upon ए टू। अब मेरे को पता है वेंचुरी हेड क्या है, V two square minus V one square upon two G. ये हमने अभी निकाला था, यहाँ पे इसको पुट करते हैं तो एच इक्वल टू क्या हो जाएगा, Q upon ए टू का square minus Q upon A one का स्क्वायर अपॉन टू जी। इसको सिंप्लीफाई करूँगा तो ये आएगा Q square upon two G A one square minus A two square upon A one square into A two square. Simplify करने के बाद ये हमको मिलेगा। यहाँ से मैं किसका वैल्यू निकालूंगा, Q का वैल्यू मेरे को यहाँ से निकालना है। तो Q equal to क्या हो जाएगा, Q equal to होगा under root two G H A one A two under root A one square minus A two square. ये क्या है हमारा थ्योरेटिकल discharge है, ये हमारा थ्योरेटिकल discharge है। एक्चुअल discharge क्या होगा, हमको पता है सी डी इक्वल टू क्या होता है, Q actual upon Q theoretical. C D को क्या बोलते हैं, coefficient of discharge of Venturimeter, coefficient of discharge of venturi, Venturimeter. तो Q actual क्या हो जाएगा यहाँ पे, C D into Q theoretical. तो हमको Q theoretical का वैल्यू पता है, इसमें पुट करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, Q actual. तो Q actual क्या हो जाएगा, C D into under root two G H A one A two upon under root A one square minus A two square. ये हमारा क्या हो जाएगा, Q actual.
ये हमारा वेंचुरीमीटर का फ्लो मेज़र करने के लिए, discharge मेज़र करने के लिए फॉर्मूला है। इसी से हमको न्यूमेरिकल को भी सॉल्व करना है। यहाँ पे area A one, A two, A one किसका एरिया है, पाइप का एरिया है, ए टू थ्रोट का एरिया है, C D coefficient of discharge है, क्यू एक्चुअल निकालना रहेगा हमको। इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, अगर एग्जाम में डेरिवेशन करने के लिए आएगा तो यहाँ तक ही करना है। इसको और सिंप्लीफाई कैसे किया जा सकता है, Q actual equal to C D under root two G A one into A two upon under root A one square minus A two square into under root H. इसी को सिंप्लीफाई करके लिखा हूँ। ये जो दिख रहा है इसको हम क्या बोल देते हैं, कांस्टेंट बोल देते हैं, K C D into K into root H. Q actual K जहाँ पे क्या है, एक कांस्टेंट है जिसका वैल्यू है root two G A one A two upon under root A one square minus A two square. अब एच, एच क्या होता है, प्रेशर हेड होता है। इसको भी निकालने का तरीका है। इसके लिए दो केसेस है, डिफरेंशियल हेड है ये, तो value of H by differential U tube manometer, differential U tube manometer से हम एच का वैल्यू कैसे निकालेंगे। इसमें भी दो केस है। पहला है when S M is less than S. अब इसमें एस एम क्या है, जो मैनोमीटर में जो फ्लूइड है वो है, और एस क्या है, जो पाइप में फ्लूइड है वो है। तो एस एम क्या है, specific gravity of lighter liquid, और एस क्या है, specific gravity of liquid flowing through pipe. जो पाइप में फ्लो हो रहा है उसका स्पेसिफिक ग्रेविटी उस फ्लूइड का क्या है, एस है। अगर हमारा मैनोमीटर का जो फ्लूइड है उसका स्पेसिफिक ग्रेविटी कम है जो पाइप में फ्लो हो रहा है उस फ्लूइड से, तो एच का वैल्यू क्या हो जाएगा, H equal to X one minus S M upon S. X का है, एक्स क्या है जहाँ पे reading of differential manometer, X को क्या बोलेंगे, रीडिंग ऑफ डिफरेंशियल मैनोमीटर। इसका क्या निकाल रहे हैं हम लोग, वैल्यू ऑफ एच निकाल रहे हैं। सेकेंड केस है, अगर हमारा एस एम का वैल्यू ज़्यादा है, ऐसे मतलब जो मैनोमीटर में फ्लूइड है उसका स्पेसिफिक ग्रेविटी ज़्यादा है जो पाइप में फ्लो हो रहा है उस फ्लूइड के स्पेसिफिक ग्रेविटी से, उस केस में क्या होगा, एच क्या होगा, H equal to X S M upon S minus one. तो इस केस के लिए हमारा क्यू एक्चुअल का वैल्यू क्या हो जाएगा, Q actual equal to C D into K, H का वैल्यू क्या आया, X S M upon S minus one. ये छोटा छोटा न्यूमेरिकल है जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है। इस केस के लिए भी हम क्यू का वैल्यू बना सकते हैं। क्यू एक्चुअल क्या आ जाएगा, C D into K under root X one minus S M upon S. ये इस केस के लिए ये हो गया। तो हमको ध्यान में रखना है स्पेसिफिक ग्रेविटी किसका ज़्यादा है किसका कम है। और ये डेरिवेशन तो बहुत इजी है, बस इसमें हमको दो इक्वेशन का यूज़ करना है, बर्नौली इक्वेशन का और कंटिन्यूटी इक्वेशन का। मेरे ख्याल से डेरिवेशन समझ में आ गया होगा। टेन मार्क्स का डेरिवेशन आता है। यहाँ पे हमने दो सेक्शन लिया है, दो सेक्शन किसके किसके बीच लेना है हमको, ये एक पाइप पे लेना है, ये सेक्शन वन हो गया, और एक थ्रोट पे लेना है, सेक्शन टू हो गया। यहाँ पे हमको बर्नौली इक्वेशन यूज़ करना है। इससे हमको क्या नहीं मिलेगा, rate of flow means Q का वैल्यू निकलेगा। अगर इस क्वेश्चन में, इस डेरिवेशन में कुछ भी डाउट रहेगा तो आप पूछ सकते हैं। Okay, thank you.